स्वागत करता हूं दोस्तों Smart Technicle चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आपके Aadhar card se kitne sim chal rahe hain, इसकी जानकारी आप अपने मोबाइल से निकाल सकते हैं। यदि आपको दोस्तों लगे जो यह मोबाइल नंबर मेरा नहीं है तो आप यहां से बंद भी करवा सकते हैं। आप जिस भी कंपनी का सिम है उस उसके यहाँ पर कंप्लेन करके आप बंद भी करवा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और किस प्रकार से आपके Aadhar card se kitne sim chal rahe hain इसकी जानकारी आप अपने मोबाइल से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अपने मोबाइल में गूगल या क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है टैफ कॉफ। यहाँ पर टैफ कॉफ लिख करके और सिंपली इसको सर्च कर देना है। दोस्तों सर्च कर देने के बाद और आपके सामने में एक नया पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पर सबसे ऊपर वाला जो लिंक है इसके ऊपर में दोस्तों एक बार आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर मिल जाता है टैफ कॉफ कंज्यूमर पोर्टल, इसके ऊपर दोस्तों क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों अब आपके सामने में इस तरह का पेज खुल के आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर सबसे फर्स्ट में एंटर your मोबाइल नंबर, यहाँ पर मोबाइल नंबर को फिल करना है। उसके बाद में रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो चलिए हम पहले से मोबाइल नंबर मोबाइल नंबर को कॉपी करके रख चुका हूँ, इसको यहाँ पर सिंपली पेस्ट कर देना है। अब आपको यहाँ पर रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना है। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक वन टाइम पासवर्ड को भेजा जाएगा। उस पासवर्ड को यहाँ से कॉपी कर लेना है और कॉपी करने के बाद अब आपको यहाँ पर पासवर्ड को इस बॉक्स में फिल कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर पासवर्ड को फिल कर दिए हैं। उसके बाद में यहाँ पर वैलिडेट का जो ऑप्शन है इसके ऊपर में क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने में इस तरह का पेज खुल के आ जाएगा। अब आपके Aadhar card se जितने भी सिम चल रहे हैं यहाँ पर लिस्ट शो हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर हमारा एक ही सिम उस Aadhar card से जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पर एक ही सिम यहाँ पर बता रहा है। तो आप अगर आपको लगे अगर दो चार नंबर आप आपके लिस्ट में यहाँ पर शो होता है तो यहाँ पर टिक करके और यहाँ पर दिस इज नॉट माई पर क्लिक करके और यहाँ पर रिपोर्ट करके आप उस आप कंप्लेन कर सकते हैं। आपका कंप्लेन हो जाएगा। और कंप्लेन का स्टेटस चेक करने के लिए यहाँ पर ये जो है ट्रैक का ऑप्शन आप ट्रैक करके आप देख सकते हैं जो आपके द्वारा कंप्लेन किया गया जो नंबर है उस उस पर क्या एक्शन लिया जा रहा है। तो आप इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप आपके Aadhar card se kitne sim chal rahe hain इसकी जानकारी आप निकाल सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, बेल का जो आइकन है उसको प्रेस कर लें, क्योंकि मैं हर रोज़ इसी तरह का वीडियो नए नए लाता रहता हूं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।